आज बड़े सबेरे ही अनन कुमार जी के न रहने के समाचार मिले। हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कारे करताओं के लिए करनाटक और देश की जनता के लिए ये बड़ा दुखत समाचार है। अनन कुमार जी बाल्यकाल से ही राष्ट्य जनता पार्टी को आकार देने में उनका बहुत बड़ा युगदान रहा। करनाटक से राष्ट्य राधनीती में आने के बाद अनन जी राष्ट्य महासची बने लंबे अर्षे तक भारतिय जनता पार्टी के संगटनात्मक धाचे को मदबूत करने के लिए उन्होंने बहुत परिश्रम से पार्टी को मदबूती परदान की। अटल जी की सरकार हो या मोदी जी की सरकार हो। भारतिय जनता पार्टी की दोनों सरकारों में अनेक विभागों को अनन्द कुमार जी ने उर्जा प्रदान की हैं। उनका प्रसास्तनिक योगदान भी देश के विकास के लिए पार्टी की सरकार को सफलता दिलाने के लिए बहुत महत्वपून रहा है। आज अनन्द कुमार जी के नरहने से भारतिय जनता पार्टी को बहुत बड़िक शती हुई है। और उनके दुखत निधन के समाचार से देश भर का कारेकरता आहत है। आज पार्टी की ओर से मैं उनके परिवार जनों को, उनके समर्थकों को, उनके चाहने वालों को मन से प्रभू से प्रात्ना करता हूं कि इनको इतनी सक्ति दे कि इस दूख की घड़ी में वो अपने आपको सम्हाल पाएं। अनन्त कुमार जी के पार्टी में और देश के विकास में यूगदान को भारती जनता पार्टी का हर कारे करता और जनता भी लंबे समय तक याद करेगी। इस मौके पर मैं भारती जनता पार्टी की वर से अनन्त कुमार जी की आत्मा को इस्वर सानती प्रदान करें यही इस्वर प्राथना करता हूं। झाल